यह जब भर्द लो खाना बनाते हैं उसके यह टेल स्केमाल करते हैं तो यह कंद पड़िपबात टेलों प्रयोंक्त को पुद्धान लोग्रिष्ण कर वाया तो पटा चला कि वो इतले खराब हैं उसमें इतले कैमिकल प्रक्ऽिकंशमीन विसमेकglich जिनकी आपको कलपना ही नह यह बहुत बढ़ गया था, इन्हों ने एक ही परिवर्कन किया आपने जितिगी, डिबाबन तेही खाना इन्हों ने बढ़ कर गया, शुद तेही खाना शुरू किया, अब उसके बाद इन्हों ने लिटिट प्रोफाइल चेक कर आया, तो इनका जो खराब पॉलेस्टर था कम हो गया, और जो अच्छा पॉलेस्टर था वो बढ़ गया, यह जो इंके लिए परिणाम आया, वो भारत में सैटरों लोग भी यही बात करते, वोई कहते कि जब से दिबाबन तेही खाना उन्हों ने छोड़ा, उनक्या कख्लीस पहले से कम हो गया, तो आप शुद तेह खाईए, दिर पेल बंद तेल मत लाइए, शुद तेल खाईए, तो आप लेगे जी, धमतरी में शुद तेल का मिलेगा, तो तेजी धानी में एक लगा दिए, इन लोगों ने कहिए एक तेल धानी शुरू करनी जा रहे, तो आपको यह सोही जिए और बफन साब के सभी ते और हमारे घरों में काईबा इसनालों का सरसों का, यह तीन को छोड़कर चाथा कोरे तेल मत खाई, सुरज मुखी का तेल कभी मिमत खाई, क्योंकि सुरज मुखी का तेल मनुष्य के खाने के लिए नहीं, दोनों ही तेल का जो गैसिक पाइंट है, जिस पर वो पच्छने की क्रिया शुरू होती है, वो मनुष्य शरीर से उंचा है, हमारे शरीर का मॉर्मन तो बोटे घंप्रेचर है, वो सेंटिस दिर्डी सेंटिग्रेट है, सोयाधीन तेल और यह जो सुरज मुखी का तेल है, इसको डाइजेस होने के लिए 40-42 दिर्डी लगता, उतना गंप्रे इसको ध़रोर सेको बोटे बहुत काम का है, मनुष्य के काम की जो थित्य लिए manifest है, जो सुरेवीर का पूंटिक्ति हो ऺता मानु ऐसे दाल का है, आपके कभी रेका, वामन की पूझा है, वीके लिचर का सुरेट है? बगवान की बुजा में उड़की डाल रखते हैं, मुंग की डाल रखते हैं, मसूर की डाल रखते हैं, अरेयर की डाल रखते हैं, चली की डाल रखते हैं, सोयगी डाल को भी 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 नहीं रखते हैं, तो कि वो अच्छी नहीं है, शास्त्र के हिसाब से भी नहीं है, इंग्य इससे कि अबरभी दो कि मज़िए बुर्द कुछ पानी प्रेस कर नहीं, ज़रूर कमेट झासकते हैं, ज़रूर करेएं भर मैं करने, कि किसका इक जए पहले पानी पिसकते हैं? बहुत अछा प्रश्म है ठाइक जया पानी कि सकते हैं गेहूं के साथ चलिये को मिला के खाईए, सोयविन की बिल्कुल जरुदत, चना और गेहूं बेस्ट कॉंबिनेशन, किसी दो मत खाईए, उस सोयविन को पचाने के लिए तो शरीद में लगता है ना रिंजाइन, वो है नहीं हमाने सोयविन, वो सिर्फ सुर के शरीद है, आप चना खाईए ना बोड़ा चना खाता है, और धुनी सबसे बड़ी ताकत भोड़े में पाली जाती है, और हर ताकत को भोड़े से ना पजाता है, होर्स पापर, आप चना खाईए ना, वाइकूर